हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Swan Energy Ltd से रिलेटेड। शेयर की बात करें तो आज लगभग 12% भागता हुआ नजर आया और आज ही इसने न्यू 52 वीक हाई और 369 पे ये क्लोज होता हुआ नजर आया। क्या ऐसी न्यूज थी कि जिसकी वजह से ये भागता हुआ नजर आया? क्या इस शेयर में एंट्री लेनी चाहिए, क्या बेचना चाहिए, क्या एग्जैक्टली करना चाहिए, उससे रिलेटेड हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा ताकि इस तरीके की वीडियोज आपको मिलते रहे। सबसे पहले तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को हिट ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए और जितना हो सके उतना सीखने की कोशिश करें। सीखने के लिए वीडियोस बनाई जा रही है, ओके, वीडियोस को देखिए। और इसके अलावा अगर बारीकियां सीखनी है शेयर बाजार की तो हमारा एक कोर्स है double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance, technical, research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, कौन सा शेयर लेना है, कौन सा शेयर बेचना है, कौन से शेयर गधे हैं, कौन से शेयर घोड़े हैं, वो आपको यहाँ पर पता चलती हुई नजर आएगी। बीस हजार रुपए का कोर्स है। इस कोर्स को करने के बाद दुनिया की किसी मार्केट में काम करिएगा, ओके, आपको हमेशा पॉजिटिव रिजल्ट मिलता हुआ नजर आएगा। थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market, online notes, सब कुछ दिया जाएगा और एक बार कोर्स करने के बाद पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। WhatsApp group है जहां पर बारह सौ रुपये पर मंथ देके आप यहाँ पर WhatsApp group में ऐड हो सकते हैं, जहां पर मैं अपने रिसर्च स्टॉक आपके साथ शेयर करता हुआ नजर आऊंगा। और अगर किसी को साथ में मिलकर काम करना है तो इन नंबरों पे कांटेक्ट करें, बात करें। बात करने का कोई पैसा नहीं है। अगर आपको सही लगे तो आप कैरी, कैरी ऑन करना, अदरवाइज आप यहाँ पर, अ, हमसे बात करके देख सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर क्या चल रहा है। तो हम यहाँ पर बात करेंगे Swan Energy की। कंपनी करती क्या है। सबसे पहले तो चैनल का नाम ही स्मॉल, Smallcap Investor है, तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कि ये शेयर भी स्मॉल कैप ही है। नौ हजार सात सौ सैंतीस करोड़ रुपए का मार्केट कैप है। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, इस चीज को याद रखिएगा। यहाँ पर आप देखेंगे तो Swan Energy Ltd <coughs> सॉरी, तो आप यहाँ पर देखेंगे तो Swan Energy Ltd यहाँ पर वाज ओरिजिनली इंकॉर्पोरेटेड इन 1909। तो यहाँ पर बहुत पुरानी कंपनी है, सौ साल से ज़्यादा इस शेयर को हो चुका है, कंपनी को हो चुका है। और manufacture and marketer of the cotton and the poly, poly, polyester textile product in India. तो कंपनी क्या करती हुई नजर आती है, ये कॉटन और पॉलिस्टर टेक्सटाइल से रिलेटेड जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो इंडिया में, अ, बनते हैं, वो ये बनाती हुई नजर आती है। और over the year it is diversified into the real estate, real estate में भी एक आई है बीच में। एंड यहाँ पर आप देखोगे floating storage and regasification units भी इन्होंने लगाई है, base on the LNG and import terminal as a Jafrabad in Gujarat. तो यहाँ पर हम बात करें कंपनी का अलग अलग तरीके का बिजनेस है। टेक्सटाइल से दो हज़ार बीस में यहाँ पर अस्सी परसेंट की रेवेन्यू हुई थी। साथ में एनर्जी से रिलेटेड इनका यहाँ पर बिजनेस आता हुआ दिखाई देता है। रियल एस्टेट भी यहाँ पर पार्टिसिपेट करता हुआ नजर आता है। तो ओवरऑल हम बात करें तो कंपनी क्या नजर आती है, अच्छी नजर आती है।
एक बार वेबसाइट पर विजिट करिएगा, बिजनेस मॉडल देखिएगा तो आपको पता चलेगा यहाँ पर ऑयल एंड गैस से related, petrochemical manufacturing and trading से रिलेटेड, टेक्सटाइल रियलिटी, काफी सारे यहाँ पर डाइवर्सिफाइड बिजनेस में यहाँ पर ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। तो आप यहाँ पर एक बार जाके इनके बारे में देख लीजिए, पढ़ लीजिए, आपको और समझ में आ जाएगा कि कंपनी का यहाँ पर लगभग तीस हजार प्लस ग्लोबल कस्टमर्स है, ट्वेंटी प्लस ईयर्स का ईयर्स इन ऑपरेशंस होते हुए नजर आए हैं। ओके, इतना ये का प्रोड्यूस कर चुके हैं, ये सारी चीजें, ये सारी चीजें से रिलेटेड अलग अलग बाइफर्केशन इन्होंने दे रखा है। अब बात करते हैं यहाँ पर आज के दिन बारह परसेंट कैसे भागा। तो यहाँ पर एक न्यूज आती हुई दिखाई दी, प्लस में ये शेयर पॉजिटिव था ही, ठीक है, कोई परेशानी वाली बात थी नहीं, जो कि चार्ट में हम बात करेंगे। यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर अ, इन्होंने an intimation earlier Swan limited पहले ही दे चुके हैं, is a strategic partner, partner of the resolution application that is Hazel Mercantile Limited H M L through a special purpose vehicles, जो यहाँ पर व्हीकल्स बनाते हुए नजर आएंगे, namely Hazel limited to acquire R N E L. तो इन्होंने एक आर एन ई एल कंपनीज को यहाँ पर क्या किया है, एक्वायर किया है, ठीक है, और किसके साथ मिलके, यहाँ पर हेजल मर्केंटाइल लिमिटेड के साथ मिलके, और लगभग लगभग H I L has release two thirty one point four two crore. तो इन्होंने दो सौ इकतीस करोड़ बयालीस लाख रुपए यहाँ पर क्या किया है, balance upfront for the payment today. तो यहाँ पर पेमेंट करते हुए नजर आए, तो एक एक्विजिशन करते हुए नजर आए, जिसकी वजह से यहाँ पर हम बात करें, यहाँ पर ये शेयर में एक तेजी आती हुई और दिखाई दी। शेयर की बात करें तो 349 का पीई है। तो सबसे पहले याद रखिएगा कि ये शेयर है ना 349 का पी है तो बहुत ज्यादा पी यहाँ पर है, ठीक है। मैं हमेशा कहता हूँ कि पी के बेस पे काम नहीं करना, बट स्टिल अगर इतना ज्यादा पी हो तो वहां पर एक बार सोच के देखना पड़ेगा, एक बार समझना पड़ेगा कि एग्जैक्टली है क्या, उसी के हिसाब से काम करोगे तो ठीक रहेगा, अदरवाइज आप ऊपर के लेवल पे फंस सकते हो। आर ओ सी आर ओ ई ठीक ठाक नहीं है तो लॉन्ग टर्म का इन्वेस्टमेंट का कोई एडवाइस दूंगा नहीं। डेट बहुत ज़्यादा है, ठीक है, 218% का डेट है। प्लेजिंग की बात करूं तो लगभग 21% की शेयर प्लेज है, तो प्लेजिंग यहाँ पर कंसर्न नहीं है, ओके। और as well as face value one की है, डिविडेंड भी थोड़ा बहुत ना के बराबर देता हुआ नजर आता है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे तो चार रुपए से शेयर यहाँ पर चार सौ रुपए की जर्नी तय करी है, ठीक है। तो मल्टी बैगर यहाँ पर साबित हुआ है, बट उस तरीके के रिजल्ट नहीं आए जिस तरीके से होना चाहिए, ठीक है। हंड्रेड एक्स हुए, ज्यादा कुछ नहीं हुए। हम बात करें क्वार्टरली रिजल्ट्स की तो यहाँ पर रिजल्ट से रिलेटेड देख लेते हैं तो आपको दिखाई देगा कंपनी जहाँ पर नॉर्मल अपने आप को प्रेजेंट कर रही थी इनके नंबर को, एक साथ ही पिछले दो क्वार्टर से हाईएस्ट एवर यहाँ पर सेल्स दिखा रही है, as well as operating profit यहाँ पर दो बार से लगातार हाईएस्ट एवर आ रही है, ओके। और इसमें अदर इनकम का कोई रोल नहीं है, इस चीज को याद रखिएगा। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट हाईएस्ट एवर आते हुए दिखाई दे रहे हैं पिछले बारह क्वार्टर में। यहाँ पर मार्जिन की बात करें, मार्जिन यहाँ पर बहुत ज्यादा बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये सब चीजें यहाँ पर इस पर्टिकुलर स्टॉक्स को क्या कर रही है, अट्रैक्ट करती हुई नजर आ रही है, एज वेल एज मुझे भी अट्रैक्ट कर रही है। ईयरली बेसिस पे बात करें तो शेयर यहाँ पर 2020 तक फ्लैट चलता हुआ दिखाई दे रहा था और 2023 में देखे तो इनके टर्न अराउंड होता हुआ नजर आया है। इसके अलावा नेट प्रॉफिट भी देखे तो वो भी यहाँ पर टर्न अराउंड होता हुआ नजर आया, हाईएस्ट एवर प्रॉफिट्स आते हुए दिखाई दे रहे हैं। बोरोइंग की बात करें तो यहाँ पर कंपनी की बोरोइंग यहाँ पर साथ साथ बढ़ती हुई नजर आ रही है, लगभग 5000 करोड़ के आसपास की बोरोइंग हो गई है। बट रिजर्व्स देखें तो रिजर्व्स भी है इनके पास 2200 करोड़ के, वो भी यहाँ पर बढ़े हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि कंपनी ने 3200 करोड़ रुपए यहाँ पर वर्किंग प्रोग्रेस में लगा रखे हैं। इसका मतलब क्या है कि आने वाले टाइम में यहाँ पर इनके रेवेन्यूज वगैरह सब चीज दोबारा बढ़ती हुई आती हुई दिखाई दे सकती है। कैश की बात करें तो आपको पता चलेगा कंपनी के पास लगभग 200 करोड़ के आसपास का कैश है। ओके, और यहाँ पर हम बात करें कंपनी के प्रमोटर्स का 64% के शेयर है। एफ I की होल्डिंग की बात करें तो एफ I Is ने यहाँ पर दिसंबर 2022 से अच्छी खासी यहाँ पर अपनी होल्डिंग इंक्रीज करी है। साथ में हम देखें डी I के पास भी ना के बराबर ही शेयर है, 3% के आसपास है और पब्लिक के पास 15% के शेयर ही है, ज़्यादा यहाँ पर शेयर नहीं है। और 15 में भी आप देखोगे तो कुछ लोगों ने यहाँ पर क्या है अच्छे खासे शेयर लेके रख रखे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके अलावा ट्रेडिंग तो होती रहती है, कोई बाइंग सेल कर रहा है, कोई सेल कर रहा है, वो चलता रहता है। अब बात करते हैं यहाँ पर कंपनी से रिलेटेड और इसके चार्ट से रिलेटेड कि चार्ट क्या कहते हुए नजर आ रहे हैं, क्या हमें ये लेना चाहिए, क्या बेचना चाहिए, आ, क्या इतने पी पर लेने पर कोई फायदा है, वो सब चीज से रिलेटेड बातें करेंगे। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को SBSCRIBE करें, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, चैनल LIKE करें, कमेंट करें हमारे वीडियोस को, इन नंबरों को नोट करें और कोर्स कर सकते हैं, WhatsApp group में ऐड हो सकते हैं और साथ में काम करना है तो इन नंबरों पे एक बार कांटेक्ट करके देखिए, बात करके देखिए, अच्छा लगे तो हम आगे पर आगे बात कर सकते हैं। बात करें शेयर की तो शेयर प्राइस एज सच ऐसा कुछ भागा नहीं है, ठीक है, बट स्टिल पी की बात करें तो पी यहाँ पर ज़्यादा नजर आता है, तो एक बार आप इग्नोर करना चाहे तो इग्नोर कर सकते हैं ऑन द बेसिस ऑफ की कंपनी यहाँ पर बेहतरीन यहाँ पर प्रदर्शन करती हुई नजर आ रही है और शायद दो क्वार्टर और अच्छा खासा प्रदर्शन कर सकती है और दो क्वार्टर किसी भी शेयर को लगभग 100% भगाने के लिए काफ़ी है। और यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर आज के दिन एक ब्रेकआउट होता हुआ दिखाई दिया, ऑल टाइम हाई पे ही शेयर जाता हुआ दिखाई दिया, बट सस्टेन नहीं कर पाया, नीचे आता हुआ दिखाई दिया। अगर ये शेयर आपको 343 के आसपास दिखता है तो एक बार, अ, थोड़ा सा छोटा सा 10 20 30 रुपए का स्टॉप लॉस लगा के यहाँ पर कैरी ऑन कर सकते हैं। अदरवाइज कहाँ पर लेना सही रहेगा, आपको सही रहेगा ये जैसे शेयर, जैसे ही शेयर 280 रुपए के आस ऊपर जाता है, टिकता है, यहाँ पर बाइंग करिएगा। ओके, 5-10 रुपए का स्टॉप लॉस लगा के चलिएगा। पहले टारगेट इस लाइन के आसपास बनते हुए नजर आएंगे जो कि लगभग लगभग आपके, अ, 30-40 मतलब बात करें तो 10% के आसपास की है। बट चीज़ों को अगर आप थोड़ा सा गौर से फरमाएंगे और चीज़ों को और दूसरे तरीके से देखोगे, ठीक है, तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा कि यहाँ पर जो इसके टारगेट है, अ, जैसे कि मैंने बात करी कि 100% भागना कोई बड़ी बात नहीं है, <coughs> तो 50% के आसपास के टारगेट तो यही दिखाई दे रहे हैं।
और अगर कंपनी एक दो क्वार्टर और चलती है तो ये शेयर आने वाले टाइम में आपको छः सौ सात सौ रुपये का लेवल भी दिखाता हुआ दिखाई दे सकता है। बट इतने पी और सब चीज़ को देखते हुए थोड़ा सा कॉशियस वे यहाँ पर अपनाना है। अगर चीज़ें नहीं चलती अकॉर्डिंगली आपके तो स्टॉप लॉस सेट करके चुपचाप निकल भी जाना है, अदरवाइज आप ऊपर के लेवल पे फंस सकते हो। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, चीज़ों को यहाँ पर ध्यान से देखना है, ठीक है। शायद न्यूज़ बेस हो सकता है कि यहाँ पर आज पंप अप किया गया, ठीक है, बट यहाँ पर हम देखें तो चीज़ें यहाँ पर थोड़ी सी पंप थी, ठीक ठाक नज़र आ ही रही थी और यहाँ पर रिजल्ट के बेसिस पर भी देखें तो वो भी अच्छा नज़र आ रहा है। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है और चीज़ों को सीखना है। और इन नंबरों को नोट करिए, कॉल करिए, मैसेज करिए, व्हाट्सअप करिए और हमें जितना हो सके SBI करिए, LIKE करें, कमेंट करें। So thank you so much, God bless.